दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का हमारा यूट्यूब चैनल samrat academy. तो दोस्तों मेरा नाम आकाश स्टूडेंट, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ के जो सब्जेक्ट आपका computer है उसके वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कस करने वाले हैं, वो भी लघु उत्तरीय। ठीक है, अब तक मैंने अति लघु उत्तरीय डिस्कस किया है, लेकिन बहुत लोग कमेंट किया कि अति लघु लघु उत्तरीय भी बता दीजिए। तो आज इस वीडियो में वही बात करने वाला हूँ मैं, लघु उत्तरीय जो कि दो हज़ार board exam में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो जो आने के सबसे ज़्यादा चांसेस जो वो क्वेश्चन में डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है, तो samrat academy चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही अच्छे ढंग से सारे सब्जेक्ट वो भी आपका chapter wise most important question कराए जा रहे हैं। तो इस चैनल को जल्द से जल्द आप सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को मेरा टारगेट रखा है पाँच सौ लाइक का, तो प्लीज़ लाइक करके ही आप इस वीडियो को देखें। ठीक है, और वीडियो को आपको शेयर भी करना है कि ताकि जितने भी स्टूडेंट computer लिए हों उनको बेनिफिट हो सके और अच्छे से मार्क्स वो एग्जाम में ला सकते हैं। ठीक है, चलिए हम क्वेश्चन नंबर पहले की ओर बढ़ेंगे और आज से क्वेश्चन नंबर पहले से आज की वीडियो स्टार्ट करेंगे। और पहला क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसका सोल्यूशन भी मैं लेकर आया हूँ। मैं स्क्रीन को थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको जो भी चीज़ें हो अच्छे से आपको स्पष्ट दिखाई दे। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि मिनी computer पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। जो मिनी computer होता है उस पर कह रहा है कि आप एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, यह आपका लघु उत्तरीय का महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, तो देखिए आपको किस प्रकार एग्जाम में लिखना अगर एक क्वेश्चन आ, आता है तो। ठीक है, तो देखिए आप लिखेंगे उत्तर कि मध्यम आकार के मिनी कंप्यूटरों की कार्य क्षमता तथा कीमत दोनों ही माइक्रो की तुलना में अधिक होती हैं, जिस कारण यह व्यक्तिगत प्रयोग में नहीं लाए जाते हैं। इस प्रकार के कंप्यूटरों पर एक या एक से अधिक व्यक्ति एक समय में एक से अधिक कार्य कर सकते हैं। इनका प्रयोग प्राय छोटी या मध्य स्तर की कमाइयाँ करती है। मिनी computer की गति कितना 10 से लेकर 30 मीटर प्रति M I M I P S प्रति मीटर प्रति सेकंड होता है। इसका मतलब ये होता है कि मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड होता है। ठीक है, एक सेकंड में 10 या 30 एम बी प्रति सेकंड वह स्पीड दे सकता है। ठीक है, और कह रहा है उदाहरण के तौर पे जैसे H P nine hundred R I S C छः हंड्रेड और full H N D P X two और ए एस फोर हंड्रेड आदि। ठीक है, तो यह इस प्रकार से आप मिनी computer पर संक्षिप्त टिप्पणी लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर पहला है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, पूरा संपूर्ण रूप से आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे। इसका स्क्रीनशॉट लेकर इसको याद कर लीजिए, क्योंकि मिनी computer पे आता है संक्षिप्त टिप्पणी लिखने के लिए। ठीक है, तो इसी ढंग से आपको लिखना है। उम्मीद करता हूँ कि पहले से याद भी रहा होगा, नहीं याद है तो इसको नोट करके याद कर लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि यह बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर बढ़ चलते हैं और वो भी बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है, उसको देखते हैं। चलिए दोस्तों चल चलते हैं, बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, अब वो क्या था, माइक्रो computer और मिनी computer था ना, अब ये आ गया सुपर computer पे। अब आपसे पूछेगा कि सुपर computer के बारे में बताइए, और वो मिनी computer के बारे में सब संक्षिप्त से हम लोग टिप्पणी किए थे, अब सुपर computer के बारे में बताइए। तो अब देखिए इसको किस प्रकार एक्सप्लेन करेंगे, बहुत ही बड़ा टॉपिक है। तो देखिए इसे किस प्रकार लिखेंगे कि एक computer सर्वाधिक गति, संग्रह क्षमता एवं उच्च विस्तार वाले होते हैं। इसका आकार एक सामान्य कमरे के बराबर होता है।
विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर के रिसर्च कंपनी द्वारा सन 1976 में विकसित क्रे फर्स्ट था। ठीक है, भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर परम है। ठीक है, भारत का जो सुपर कंप्यूटर है वो प्रथम जो बना था उसका नाम क्या है? परम। इसका विकास सी डी एस सी ने किया था। इसका विकसित रूप परम युवा आई आई भी तैयार कर लिया गया है। विश्व का सबसे तेज चौथा सुपर कंप्यूटर प्रत्यूष है, जिसका कंप्यूटिंग क्षमता 6.8 पी एफ, जिसे पी एफ का मतलब होता है पेटाफ्लॉप्स। सुपर कंप्यूटर का मुख्य उपयोग मौसम के भविष्यवाणी करने, एनिमेशन तथा चलचित्र का निर्माण करने और अंतरिक्ष यात्रा के लिए अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने, बड़े वैज्ञानिक शोध प्रयोगशालाओं में शोध व खोज करने की इत्यादि कार्य में किया जाता है। उदाहरण के तौर पे जैसे जैसे परम हुआ, परम युवा आई हुआ, क्रे फर्स्ट हुआ, क्रे सेकेंड हुआ, यानी सी फाइव हंड्रेड आदि, ये सब सुपर कंप्यूटर हैं। ठीक है स्टूडेंट, ये एग्जाम्पल के तौर पे मैं कुछ बता दिया हूँ। और स्टूडेंट ये क्वेश्चन नंबर दूसरा बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसा कि देख पा रहे हैं बहुत ही बड़ा बड़ा था, इतना मुझे लिखना पड़ा है क्योंकि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो इसका यह जो प्रश्न आपका प्रश्न नंबर दूसरा है, इसको किसी कीमत पे आपको तैयार करके जाना है, पहला और दूसरा को। मिनी कंप्यूटर किसे कहते हैं, सुपर कंप्यूटर किसे कहते हैं, तो उसके विवरण में जानकारी लिख दिया हूँ। आप इसे आप छोटा करके भी आप जो भी मेन पॉइंट इसको लिख सकते हैं। ठीक है, मैंने डिटेल से इसका डिस्कस कर दिया। चलिए ये क्वेश्चन नंबर दूसरा आपने नोट कर लिया था, हम बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर। चलिए स्टूडेंट बढ़ चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा है कि डिजिटल कंप्यूटर पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। ठीक है, अब डिजिटल कंप्यूटर भी पूछता है, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो देखिए डिजिटल कंप्यूटर पर संक्षिप्त टिप्पणी करने के लिए बोला तो उत्तर आप किस प्रकार लिखेंगे कि वे कंप्यूटर जो अंकों पर आधारित होते हैं डिजिटल कंप्यूटर कहलाते हैं। इनका उपयोग अंकों की गणना करने के लिए किया जाता है। आधुनिक युग में प्रयुक्त अधिकतर कंप्यूटर डिजिटल कंप्यूटर की श्रेणी में ही आते हैं। ये इनपुट किए गए डाटा और प्रोग्राम्स को जीरो और एक में परिवर्तित करके इन्हें इलेक्ट्रॉनिक रूप में प्रयुक्त करता है। डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग व्यापार में, घर के बजट, एनिमेशन के क्षेत्र में विस्तृत रूप से किया जाता है, जैसे आपका डेस्कटॉप, कंप्यूटर, लैपटॉप आदि। जिस प्रकार हम लोग इस समय जो यूज़ कर रहे हैं उसी को डिजिटल कंप्यूटर कहा जाता है। वो क्या करता है कि वह अंकों में परिवर्तित कर देता है। कोई भी आप सर्च करेंगे तो वो ज़ीरो और वन के रूप में रूपांतरित करके उसका सर्चिंग पॉइंट लेके तब हम लोग को कोई भी उसका डाटा देता है। तो ये रहा आपका डिजिटल कंप्यूटर के बारे में मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ, जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये तो आपका 2021 board exam का समझ लीजिए कि सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसको तैयार करके जाना आप लोग, जो भी कंप्यूटर लिए होंगे सब्जेक्ट, तो इस प्रश्न को तैयार करके जाइएगा आप लोग। ठीक है, फिर इसी प्रकार यह क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट करता है कि प्रिंटर्स को समझाइए। जो प्रिंटर्स आप मशीन देखे हैं उसको कह रहा है कि उसके बारे में आप लिखिए। तो देखिए प्रिंटर्स को समझाने के लिए बोला है तो आप किस प्रकार लिखेंगे तो लिखिए उत्तर कि यह एक प्रकार की आउटपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग कंप्यूटर से प्राप्त डाटा और सूचना को किसी कागज़ पर प्रिंट करने के लिए करते हैं। यह ब्लैक और वाइट के साथ कलर डॉक्यूमेंट को भी प्रिंट कर सकता है। जैसे कि आप लोग देखे भी हैं, किसी भी प्रिंटर की क्वालिटी, उसकी प्रिंटिंग की क्वालिटी उतना ही अच्छा माना जाएगा। मतलब कह रहा है कि प्रिंटर की क्वालिटी, उसकी प्रिंटिंग की क्वालिटी उतना ही अच्छा माना जाएगा। अगर जितना अच्छा आपका प्रिंटर की क्वालिटी जो रहेगा उतना ही अच्छा वो अपना पेज आपको प्रोवाइड करेगी, उतना ही अच्छा अच्छा जो होगा क्लीन और साफ सुथरा आएगा, ठीक है। कह रहा है कि किसी प्रिंटर की गति कैरेक्टर प्रति सेकेंड पर, कैरेक्टर प्रति सेकेंड जिसे सी पी एस सी कहा जाता है, जिसे कैरेक्टर पर सेकेंड, इसको शॉर्ट फॉर्म में सी पी एस सी भी कहा जाता है, में लाइन प्रति मिनट, इतना लिखने के बाद अभी कुछ चीज़ यहाँ पे बचा हुआ है, लाइन पर मिनट में और पेजेस प्रति मिनट में मापी जाती है। किसी प्रिंटर की क्वालिटी डॉट्स प्रति इंच में मापी जाती है स्टूडेंट, ठीक है। अब देखिए ये किसके बारे में था, प्रिंटर के बारे में था। तो प्रिंटर के बारे में तो आप लोगों को नॉलेज भी होगा, जो कि आप लोग देख रहे हैं प्रिंटर के बारे में, वो अपने थॉट से भी आप इस प्रश्न को लिख सकते हैं, लेकिन कुछ लाइनिंग इसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसको भी आप उसमें इंक्लूड कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा था ये, ठीक है। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर चौथा आपको तैयार हो गया होगा, आप अच्छे ढंग से लिख भी लेंगे। चलिए बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर, और आज का लास्ट प्रश्न ये डिस्कस करने वाला हूँ, क्योंकि पांच प्रश्न मैं दिया हूँ। इसी तरह रोज रेगुलर वीडियोस प्रोवाइड होंगी ताकि आपको ज़्यादा भारी काम ना पड़े, आपको बहुत सारी वीडियोस, सभी वीडियोस को देख के चलना है। तो इसको भी आप आसानी से पाँच में पाँच क्वेश्चन डेली प्रोवाइड करूँगा, तो आप इसको याद कर लेंगे, एग्जाम तक जाते जाते सब समाप्त कर दूंगा। कह रहा है कि माउस को समझाइए। अब देखिए माउस भी आप लोग देखें, अब माउस के बारे में आपको विवरण जानकारी लिखना है, ठीक है। तो आप लिखिए कि यह एक प्रकार की पॉइंटिंग डिवाइस है। क्या है? पॉइंटिंग डिवाइस है। इसका प्रयोग कर्सर टेक्स्ट में आदि पोजीशन दर्शाने वाला ब्लिंकिंग पॉइंट या पॉइंटर को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए करते हैं। इसके अतिरिक्त माउस का प्रयोग कंप्यूटर में ग्राफिक्स की सहायता से कंप्यूटर को निर्देश देने के लिए करते हैं। इस में सामान्यतः दो या तीन बटन होते हैं। एक बटन को बायां बटन जिसे लेफ्ट बटन कहा जाता है और एक बटन को दायां बटन जिसे राइट बटन कहा जाता है, और दोनों बटनों के बीच में एक स्क्रॉल व्हील होता है जिसे हम लोग ऊपर नीचे करते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ कह रहा है। तो यहाँ पे मैंने पूर्ण विवरण जानकारी से आपको लिख दिया कि माउस को समझाइए, माउस के जितने भी कार्य जो भी फंक्शंस उसमें होते हैं माउस के, सब मैंने उसमें आपको बढ़िया से लिख के बता दिया, आपको बस नोट करके और याद करके जाना है स्टूडेंट, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैंने total five most important question आप पे डिस्कस किया है, पांचों पांचों के पांचों महत्वपूर्ण है, ठीक है, पांचों आने की संभावना है इसको, ठीक है। तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रश्नों को लिख कर आपको तैयार करके जाना है स्टूडेंट, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस board exam में। तो बताइए स्टूडेंट वीडियो आपको कैसी लगी। अगर वीडियो आपको स्टूडेंट अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और स्टूडेंट ये आपका लघुत्तरीय था, अति लघुत्तरीय नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट पे चले जाइए, वहाँ पे लिखा होगा कंप्यूटर एक ही वीडियो में पूरा अध्याय खत्म, और वहाँ पे उसको क्लिक कीजिएगा। वहाँ पे आपको तीन चार वीडियोस जो अति लघुत्तरीय के वहाँ पे मिल जाएंगे और उसको आसानी से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद लघुत्तरीय पढ़ लीजिएगा ये वाला वीडियो, और डेली वीडियोस प्रोवाइड होते रहेंगे, तो आप डेली बने रहिए हमारे चैनल पर। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।